सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को नोटिफिकेशन के लिए। देखिए अब रिपीट करते हैं आगे चल के। अब जब अभी हमने पहले देखा था कि भागीरथी और अलकनंदा दो धाराएँ हैं, जो भागीरथी निकलती है और अलकनंदा मिलती है, वो जाके देवप्रयाग में मिलती है, यहाँ से गंगा नदी कहलाती है, जैसे आपको मैंने बताया ही था। ठीक है, ऋषिकेश और हरिद्वार में होके ये ना समतल मैदान में निकल जाती है, जैसे कि अगर स्टार्ट करेंगे तो इससे पहले इनके विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग, इन सब में आके इनसे पिंडारी है ना, राइट साइड से आके मंदाकिनी, और यहाँ पे भील गंगा मिलती है टिहरी में, भागीरथी में। ये छोटे छोटे पॉइंट हम डिस्कस कर चुके हैं लास्ट में। तो अब अब इसमें हम चलेंगे कि राइट साइड से जैसे मिलने वाली भी हम कर चुके हैं मेन नदियाँ में रामगंगा हुई, रामगंगा के बाद होगी गोमती, गोमती के बाद घाघरा, घाघरा के बाद गंडक, गंडक के बाद आप देखेंगे ना कोसी। कोसी इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा है बिहार में, बिहार का शोक भी इसको बोलते हैं। शोक क्यों बोलते हैं? क्योंकि बिहार में हर साल ये ना नदी हर साल बाढ़ लेके आती है। सबसे ज़्यादा बाढ़ आने का कारण कोसी है। कोसी नदी क्यों बाढ़ सबसे ज़्यादा लाती है? क्योंकि ये ऐसी है कि कभी भी अपनी करवट बदल के घूम जाती है। अभी जैसे अभी आप देखेंगे शाम को यू मतलब शाम को कहीं और बह रही है, जब सुबह आप खुलेगी दो तीन किलोमीटर दूर जाके कहीं भी जाके बहना शुरू कर देगी। तो जो गांव बीच में जो भी बढ़िया आती हैं उन सबको ला देती है। सबसे ज़्यादा बाढ़ आने का कारण कोसी नदी है बिहार में। इस पर काफ़ी सही सरकार की योजना भी चल रही है इन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए। देखते हैं कितनी सफल होती है। आगे चल के इसमें मिलती है महानदी। महानदी आगे इसमें मिलती है महानदी जो पूर्वी घाट जो है पूर्वी घाट से स्टार्ट हो जाती है। जैसे महानदी स्वर्ण रेखा बेतरणी हुई तो महानदी आके यहाँ मिलने वाली नदी है। तो मेन मेन जो पॉइंट मैं आपसे दिखा दूँ, ये डायरेक्ट नदी आके मिलने वाली है, आप इन्हीं के नाम में रहना। कई बार सहायक नदियाँ वहाँ पे मिल जाती हैं, उसमें कंफ्यूजन नहीं होना। जैसे कि अगर आपको मिलता है राइट साइड लेफ्ट साइड से आके मिलने वाली राप्ती वहाँ पे ऑप्शन होगा, तो राप्ती गंगा की सहायक नदी बिल्कुल नहीं है, लेफ्ट साइड में आके मिलती है, पर ये घाघरा की सहायक नदियाँ है। घाघरा में मिलने के बाद इनकी जो ज्वाइंट धारा है वो घाघरा कहलाती है, ना कि राप्ती। तो राप्ती अगर ऑप्शन में होगा तो हम राप्ती आंसर नहीं लगाएंगे। मिलती है, पानी भी गंगा में आता है, सारी चीज़ें सही है, पर डायरेक्ट आके नहीं मिलती, इसलिए हम इसको नहीं लगाएंगे। और जो संयुक्त मिलने के बाद इनकी धारा, धारा कहलाती है वो घाघरा, तो हम इसको घाघरा आंसर लगाएंगे। ठीक है, सबसे लंबी नदी आके मिलने वाली गंगा में यमुना, यमुना नदी है, या राइट साइड से आके मिलने वाली सबसे लंबी नदी यमुना। दोनों ही क्वेश्चन कैसे भी आए, आंसर इसका यमुना है। यमुना बंदरपूंछ श्रेणी से जो हमारी हिमालय की है, जो हम हिमालय को पढ़ चुके हैं, लघु हिमालय है ना, बृहद हिमालय और मध्य हिमालय, उसमें जो बंदरपूंछ श्रेणी है, बंदरपूंछ श्रेणी में निकलती है यमुनोत्री ग्लेशियर से। और यमुनोत्री ग्लेशियर जो हिमानी, यमुनोत्री हिमानी कहाँ है? टिहरी और गढ़वाल जिले में है। जो टिहरी गढ़वाल जिला हमने यहाँ पे देखा था ना, ये टिहरी ही जिले से निकलती है भीलगंगा भी, और ये यमुनोत्री ग्लेशियर यहाँ पर है। यमुनोत्री ग्लेशियर, यमुनोत्री ग्लेशियर से यहाँ से निकलती है और होती आके आपकी सीधे चलते हुए दिल्ली को होते हुए ये मिल जाती है राइट साइड से गंगा नदी में, कहाँ पर? बनारस से पहले इलाहाबाद में, यहाँ पे संगम पे मिलती है, संगम है यहाँ पे, सरस्वती नदी भी मिलती है। तो इस संगम में आके गंगा में मिल जाती है, फिर इसकी संयुक्त धारा गंगा ही कहलाती है, फिर ये आगे चल के गंगा के नाम से चलती है। ये भी इम्पोर्टेंट है कि कई सारी नदियाँ जब मिलती हैं तो कौन सी धारा क्या कहलाती है, कौन सा नाम लुप्त हो जाता है, कौन सी चलती है। हर दिल्ली से पहले यमुना में लेफ्ट साइड से आके मिलने वाली नदी हिंडन, इस देखिए इस इमेज में है नहीं, हिंडन नदी ये आके मिल जाती है नोएडा में, आप कह सकते हो यो नोएडा में आके ये हिंडन नदी मिल जाती है, और या फिर इसको गौतम बुद्ध नगर भी आप रख सकते हैं, यहाँ पे ये आके मिल जाती है यमुना से लेफ्ट साइड से। अब राइट साइड की बात करते हैं, राइट साइड में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, जैसे मैंने आपको बताया था, तो केन जो है वो यमुना की लेफ्ट साइड से आके मिलने वाली नदी है, आप देख सकते हो लेफ्ट साइड से आके यमुना में मिल रही है, ना कि गंगा में। टोन, सोन, ये जो नदियां हैं राइट साइड से आके मिलने वाली हैं, जो हमारी गंगा में डायरेक्ट आके मिलती हैं। और ये ऐसी चलती है संयुक्त धारा बनारस को होती हुई गोमती, पटना, ये सब जाने के बाद जब यहाँ पे आके आप देखेंगे एक धारा संयुक्त है, जब ये बांग्लादेश से आगे गंगा जाती है तो फिर इसका नाम बदल जाता है, फिर इसको भागीरथी बोलने लगते हैं। वेस्ट बंगाल तक गंगा ही बोलते हैं, गंगा जब वेस्ट बंगाल से आगे बहनी शुरू होती है इसको भागीरथी बोलना शुरू कर देते हैं। और इस भागीरथी जो धारा है, एक आप जब हम अभी पढ़ेंगे ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र, तो इस ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र में यहाँ से जब ये निकल के ये धारा जब हमारी नेपाल की तरफ से जब ये भारत में प्रवेश करती है, जब प्रवेश करती है वहीं से लेकर और जब तक ये भागीरथी में नहीं मिलती तब तक इसको जमुना नदी बोलते हैं। देखिए यही वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये इतना कंफ्यूजन वाले नाम है, एक ही नदी के कई बार नाम चेंज हो जाते हैं अलग अलग स्टेट में, ये आपको ध्यान रखना होगा बस यहीं पे। तो जब ये लेफ्ट साइड से प्रवेश करती है, जब इसको बोलते हैं जमुना, इधर वेस्ट बंगाल के बाद भागीरथी, और भागीरथी और जमुना जब आके एक साथ मिल जाती हैं तो देखिए पद्मा इसको बोलते हैं, तब ये संयुक्त धारा पद्मा कहलाती है। और यहाँ पर एक इनकी छोटी सी अगर डीप में जाए तो बराक करके एक नदी और है जो आके मिलती है। अब ये पद्मा धारा जब आगे चलती है, इसमें हुगली देख रहे हो आप, ये हुगली, हुगली के पास यहाँ पे आके दामोदर ये सारी चीज मिलती है, लेकिन इसमें एक नदी मिलती है जिसका नाम है मेघना। जब इस पद्मा नदी की धारा मेघना नदी से मिलती है तब ये मेघना कहलाती है, मेघना। तो देखिए तीन बार नाम चेंज हुआ, गंगा भागीरथी, इधर से जमुना मिलने के कारण पद्मा, पद्मा के बाद मेघना। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सुंदरबन डेल्टा बना, बनाती है वो वैसे गंगा नदी ही आती है कि गंगा नदी का ही सुंदरबन डेल्टा है, लेकिन जब कहेंगे कि कौन सी धारा उसमें जाके मिलती है, वहां पे ऑप्शन मेघना होगा तो आपको मेघना लगाना है, क्योंकि मेघना ही धारा ऐसी है जो बे ऑफ बंगाल में गिरती है और सुंदरबन डेल्टा बनाती है।
तो ये सुंदरबन डेल्टा जो बनाने वाली नदी है मेघना है। अच्छा, अमर सोन नदी जो है वो अमर, अगर हम वापस चलते हैं सोन नदी की, तो ये अमरकंटक से निकलती है, अमरकंटक, अमरकंटक की पहाड़ियों से, ठीक है, अमरकंटक से निकलती है। और सोन नदी इसलिए बोलते हैं, जैसे नाम ही पता है सोन, तो सोने के कण इस नदी में पाए जाते हैं, इसकी रेत छानने पर तो इसको सोन नदी का नाम दिया गया है। ये अमरकंटक की पहाड़ियों में नर्मदा के उद्गम स्थल से निकलती है। इस नदी में रेत के रेत में सोने के कण पाए जाते हैं, इसलिए सोन नदी की संज्ञा दी गई है। यमुना की हम बात कर चुके हैं। यमुना में देखिए, यमुना बंद यहाँ पे हिमानी ग्लेशियर से निकलती है, बंदरपुर श्रेणी से हिमालयनी ग्लेशियर से निकलती है ये, ये है ना, यमुनोत्री हिमानी से निकलती है टिहरी गढ़वाल जिले के पास से। और राइट साइड, ये, ये राइट साइड पे आके गंगा से मिल जाती है। अब यमुना की सहायक नदियाँ जो राइट साइड से आके मिलने वाली हैं, चंबल, सिंध, बेतवा, केन। चंबल, सिंध, बेतवा और केन, ये राइट साइड से आके यमुना में मिलती है, ना कि गंगा में, ठीक है। डायरेक्ट मिलने वाली राइट साइड से सहायक नदियाँ टोन, सोन नदियाँ हैं। रिहंद नदी किसकी सहायक नदी है? सोन की। पर ये रिहंद नदी अगर ऑप्शन डायरेक्ट आएगा तो हम इसको नहीं लगाएंगे, कि देख रहे हो आप डायरेक्ट नहीं मिल रही। ये संयुक्त धारा यहाँ मिलने के बाद, कोयल मिलने के बाद ये सोनी कहलाती है, ना कि इसका। अब चलते हैं वापस फिर ये हुआ, लेकिन ये देखिए राइट साइड से आके मिलती हैं, तो एग्जामिनर कई बार इतना सारा ना पूछ के लेफ्ट साइड से वाली नदियों के बारे में पूछता है कि जो लेफ्ट वाली नदी की अगर हम बात करते हैं तो उसमें एक हिंडन यहाँ पे आके मिलती है, ठीक है। तो अब हमने ये डिस्कस किया। लास्ट में आप देखना कि संयुक्त धारा दोबारा रिपीट करता हूँ, पद्मा कहलाती है, पद्मा के बाद जब मेघना नदी खिलती है तो मेघना कहलाती है, इसमें यही है। इंपॉर्टेंट की देखा जाए तो सबसे ज़्यादा इसमें जो क्वेश्चन आंसर है वो हम कराएंगे इसी सीरीज़ में। आप देखना कि जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सब आपके इसमें क्लियर कराएंगे, तब तक आप बने रहिए। एक तो मोटा मोटी आपको पहले हम आइडिया देना चाहते हैं ताकि आपको एकदम से आ, सारी चीज़ें ना हो। जब फिर से हम स्टार्टिंग करेंगे, जब आप फिर से इसमें निकलेंगे, आप जब दर्दे पढ़ेंगे है ना, तब अब नदियाँ पढ़ेंगे, श्रेणियाँ पढ़ेंगे है ना, पहाड़ियाँ पढ़ेंगे, आपको आराम से ये नदियाँ झील सब हो जाएंगी। तब तक thanks for watching this video.